हेलो स्टूडेंट, मैं शिवशंकर और Diksha Academy में आप सभी का स्वागत है। एक और केस स्टडी के साथ आज हम आए हैं। तो एपी की केस स्टडी है जो आज मैं आपको सोल्व कराऊंगा, Arthmatic progression की। quastion no 37 था ये, जिस पेपर से उठाया था मैंने, तो आप सर्च कर लेना। मैं इसकी पेन की थोड़ी मोटाई बढ़ा देता हूँ, हाँ अब ठीक है। तो क्वेश्चन में क्या कहा गया है, बोल रहा है एक स्कूल का auditorium है, auditorium जो बनाया गया है to accommodate at least 1500 people, जिसमें कम से कम 1500 लोग आ जाएं, इस तरीके से बनाया गया है। The chair are to be placed in concentrated circular arrangement, जैसा आप देख रहे हो यहाँ पे गोल गोल उसमें खेमे में लगाई हुई है, ये पहली रो, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, ऐसे और चलती जाएंगी। इस तरीके से इसको बनाया गया है। बोल रहा है succeeding circular row has 10 seat more than previous one. मान लो पहले वाले में अगर 10 हैं तो दूसरे में फिर 10 ज़्यादा हो जाती हैं, यानी 20। तो हर सक्सीडिंग में 10-10 बढ़ती जा रही हैं। इस तरीके से ये अपना मेन क्वेश्चन हो गया। तो एक बार हमें समझना है पहले, इसमें दो पार्ट होते हैं। एक में तो क्या होता है कि वो बताता है चीज़ों के बारे में और दूसरे में फिर पूछता है। तो ये तो अभी उसने हमें बताया चीज़ों के बारे में। केस स्टडी, सारी केस स्टडी के दो पार्ट मिलेंगे, एक नॉलेज वाला पार्ट होगा और दूसरा फिर क्वेश्चन आस्किंग वाला। तो ये नॉलेज वाला पार्ट आपका कंप्लीट हो गया। अब क्वेश्चन पूछ रहा है, पहला क्वेश्चन क्या है, if the first circular row has 30 seats, अगर पहली रो में 30 सीट है, how many seat will be there in the 10th row, तो 10वीं रो में कितनी होंगी। एपी का क्वेश्चन हो गया। तो देखो जो हमारी 30 सीट है पहली रो में, तो हमारा फॉर्मूला क्या होता है, ए, ए कितना हो गया 30, ठीक है। हमारे को अब निकालनी है 10th रो की सीट, यानी ए एन वाला फॉर्मूला लगाना है और एन की जगह मैं 10 रख सकता हूँ। फॉर्मूला होता है A N is equal to A plus N minus one into D, जहाँ पे ए हमारी पहली रो हो गई, एन हो गया हमारा टोटल जितने नंबर की रो निकालनी है यानी 10, और डी कॉमन डिफरेंस हो गया यानी 10-10 सीटों का फर्क है तो 10 हो गया। अब इस फॉर्मूले में हम वैल्यू रख देंगे तो ए टेन हमें निकालना है कि 10वीं रो के अंदर कितनी सीटें होंगी। तो पहली रो में कितनी बता रहा है, 30 सीटें, हमें निकालनी है 10 की, तो 10 माइनस एक कितना हो गया 9, और डी, डी कितना है हमारा 10, क्योंकि हर बार 10-10 सीटें बढ़ रही हैं, तो यहाँ पे हम लिख देंगे 10। तो ये हो गया हमारा 30 प्लस 90, 120, ठीक है। ये आ गया आपका पहले वाले का आंसर, फर्स्ट पार्ट हो गया आपका कंप्लीट, जो कि आपका एक नंबर का था। फिर एक नंबर का ये वाला है, ठीक है। अब ये बोल रहा है four fifteen hundred seat in the auditorium, how many row need to be there. बोल रहा है अगर 1500 सीटें auditorium में है तो हमें कितनी रो चाहिए। अब की बार हमारे से पूछा है ए एन, लेकिन हमें सम दिया हुआ है एस एन, ठीक है। एस एन कितना दिया हुआ है 1500। देखो टोटल सीटें कितनी है 1500, पहली रो में 30 सीटें थी तो जोड़नी है सारी सीटें। तो एस एन का फॉर्मूला क्या होता है आपका, एन बाई टू, फिर ब्रैकेट N by two two A plus N minus one into D, ये फॉर्मूला होता है। इस फॉर्मूला में वैल्यू पुट कर देंगे तो हमें एन की वैल्यू निकालनी है, एस एन हमें गिवन दिया हुआ है, एस एन कितना लिया हमने 1500, एन की वैल्यू निकालनी है एन बाई टू, फिर टू पहली रो में कितनी थी thirty seat, N minus one, N हमें निकालना ही है, डी कितना है टेन, क्योंकि डिफरेंस है टेन का, तो ten N minus ten multiply कर दिया तो ये सिक्सटी हो गया, मल्टीप्लाई किया तो सिक्सटी में से टेन गया फिफ्टी, और इस टू को मैं उधर ले जाता हूँ तो पंद्रह सौ को दो से मल्टीप्लाई किया तो कितना हो गया तीन हज़ार, इधर बच गया आपका एन, और इधर मैंने बताया थर्टी टू जा सिक्सटी, सिक्सटी में से टेन माइनस हुआ फिफ्टी प्लस टेन एन, ये हो गया आपका, ठीक है। अब मैं क्या करता हूँ, इनको अंदर मल्टीप्लाई कर देता हूँ तो हमारा सोल्व हो जाएगा। तो उधर है हमारा थ्री थाउजेंड और fifty N plus ten N square, ठीक है। और सारी इक्वेशन को दोनों साइड अगर मैं टेन से डिवाइड कर दूं तो, तो एक जीरो भी कम हो जाएगी हमारी, सोल्व करने में ईजी होगा, ठीक है। अब बच गया हमारा एन स्क्वायर, पहले लिख लेता हूँ, प्लस फिफ्टी एन और थ्री, थ्री हंड्रेड बच गया, उसको उधर ले जाएंगे तो माइनस का हो जाएगा, माइनस का थ्री हंड्रेड इक्वल टू बचा जीरो। अब हमारी क्वाड्रेटिक इक्वेशन हो गई, इसे हम सोल्व करेंगे और हमारा क्वेश्चन आ जाएगा। सॉरी फिफ्टी लिख दिया मैंने, फाइव, फाइव एन, ठीक है, इरेज कर देता हूँ इसको, नहीं है बार बार, ठीक है, इस तरीके से। अब क्वाड्रेटिक इक्वेशन सोल्व करेंगे। मिडिल टर्म स्प्लिट का क्वेश्चन मैंने बहुत सारे कराए हुए हैं, अगर आपने अभी तक नहीं किया तो आप मिडिल टर्म सर्च करें और मेरा यूट्यूब पे वीडियो है वो भी देख सकते हैं और दूसरे भी देख सकते हैं जो आपको अच्छा लगे। तो अभी इसको हम क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे। एन स्क्वायर प्लस फैक्टर बनाएंगे तो ट्वेंटी और फिफ्टीन का बनेगा, twenty N minus fifteen N, इन दोनों को जोड़ेंगे तो प्लस फाइव एन बचेगा, ठीक है, और मल्टीप्लाई करेंगे तो तीन सौ आएगा। अब एन मैं कॉमन ले लेता हूँ, N plus twenty minus fifteen common ले लिया, N plus twenty equal to zero, तो एन प्लस ट्वेंटी और एन माइनस फिफ्टीन। अगर आपको मिडिल टर्म स्प्लिट नहीं आती है तो ये बहुत शर्म की बात है, सबसे पहले जाओ और मिडिल टर्म स्प्लिट के क्वेश्चन समझ के आओ, बाद में ये कहानी समझ में आएगी, नहीं तो सब ऊपर से जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे n equal to minus twenty हो गया और n इक्वल टू फिफ्टीन हो गया, तो नेगेटिव वैल्यू तो हम लेंगे नहीं, ठीक है, तो हम क्या लेंगे फिफ्टीन, एन की वैल्यू क्या लेंगे हम फिफ्टीन, पॉजिटिव वैल्यू है फिफ्टीन। तो हमारा जो था ये बोल रहा है कि पंद्रह सौ सीटें कितनी रो में आ जाएंगी, पंद्रह सौ सीटें आ जाएंगी आपकी फिफ्टीन रो के अंदर, ठीक है, ये भी हो गया हमारा सोल्व। अब और वाले क्वेश्चन भी देख लेते हैं, सारे समझा देते हैं। If fifteen hundred seats are to be arrange in the auditorium, अगर बोल रहा है पंद्रह सौ सीटें अरेंज की जाएंगी तो how many seats are still left to be put tenth row, तो टेंथ रो के बाद कितनी सीटें रह जाएंगी वो बतानी है।
तो देखो हमने 10th रो निकालनी है पहले, ए एन 10th रो हमने निकाली थी क्या पहले, कौन सी निकाली थी हमने, हाँ 10th रो स्टार्टिंग में निकाली थी ना, तो 120 सीटें आई थी, ठीक है। तो ए टेन कितनी आ गई आपकी, 20 सीट। अब 20 सीट आ गई ना आपकी, तो देखो टोटल सीटें अभी हमने कितनी बताई इसने, 1500, और 1500 में हमारी कितनी थी 120, तो 120 माइनस कर दो, 0, 10 में से 2 गए कितने बचे आपके 8, यहाँ 4 में से 1 गया 3 और 1, 1380 सीटें अभी भी बाकी बच जाएंगी। इस तरीके से सोल्व कर सकते हो, ठीक है। अगर आप ये करोगे तो इसमें भी आपको पहले वाला एक पार्ट तो सोल्व करना ही पड़ेगा। फिर इसके बाद अगला पूछ रहा है if there are 17 rows in a auditorium how many seat will be there in the middle row. अब देखो अगर बोल रहा है कि auditorium में कितनी है, 17 सीटें, ठीक है, तो बीच वाली जो सीट है, बीच वाली, उसमें कितनी, अ, वो होंगी, कुर्सियां होंगी, ऐसा पूछ रहा है वो। Middle seats row, how many seats will be there in the middle seat row. तो देखो भाई 17 जो है ना, 17 सीट, अ, इसमें अगर हम आधे आधे करें तो 8 और 8 16 हो गई और बीच की बच गई, यानी पहली 8 वाली छोड़ देंगे तो नाइन्थ रो जो है, नाइन्थ रो जो है वो हमारी बीच की हो गई। तो नाइन्थ रो की वैल्यू निकाल दो, एस नाइन निकालना है हमें। तो एस नाइन का फॉर्मूला होता है एन बाई टू, यानी nine by two into two A, A कितनी थी हमारी 30, plus N minus one, N minus one यानी nine minus one eight into D, D कितना है हमारा 10। ये वाली वैल्यू निकाल देंगे तो हमें आ जाएगी कितनी है, ठीक है, थ्री टू जा सिक्स, सिक्सटी और एट टेन जा एट्टी, ठीक है। तो नाइन इंटू आठ और छः कितने हो गए वन फोर्टी। अब डिवाइड बाई टू, टू से काटेंगे तो ये आएगा आपका सेवन जीरो। तो 9 को आप मल्टीप्लाई कर दो 70 से, आपका आंसर आ जाएगा 630। टोटल सीटें आएंगी आपकी नाइन्थ रो में, यानी जो आपकी मिडल मोस्ट रो है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको क्वेश्चन सोल्व करना है। आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा, और अगर क्वेश्चन अच्छा लगा और समझ में आ गया पूरी केस स्टडी, तो हमारे चैनल Diksha Academy को सब्सक्राइब कर दो भाई। तो केस स्टडी कंप्लीट, अगली केस स्टडी में मिलते हैं दोस्तों, तब तक के लिए धन्यवाद और चैनल को सब्सक्राइब कर दो।